आज मैं आपको बताने जा रही हूँ cheej aalu bada. इसे खाने से आपको आलू बड़े का टेस्ट तो आएगा ही, साथ ही साथ मेल्टेड चीज़ का भी बहुत ही बढ़िया सा टेस्ट आएगा। मेक टू इजी रेसिपी है बिल्कुल। Hello friends, Hare Krishna. Deepti's cooking में आपका स्वागत है। आज मैं आपको जो रेसिपी बताने जा रही हूँ, बहुत ही सिंपल और इजी रेसिपी है। इसे कोई भी बड़े आसानी से झट से बना सकता है। आप इसे सुबह के नाश्ते में भी ले सकते हैं और शाम को स्नैक्स के रूप में भी चाय के साथ खा सकते हैं। तो चलिए बनाते हैं। एक मिक्सिंग बाउल लिया है, उसमें डाल रही हूँ मैं सवा सौ ग्राम बेसन और बेसन को बिल्कुल थोड़ा थोड़ा पानी डालकर एक गाढ़ा सा घोल बना लेना है। देखिए इस तरह से इसकी थिकनेस होनी चाहिए। इसे बढ़िया से आप अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। एक से दो मिनट के लिए अच्छे से इसे मिक्स कर लीजिए। ये देखिए इस तरह की थिकनेस इसकी हो जानी चाहिए। अब हमें थोड़ी देर के लिए प्लेट से ढक कर रख देना है। तब तक हम इसके अंदर की फिलिंग को तैयार कर लेते हैं। दो उबले हुए आलू लिए हैं मैंने और उन्हें अच्छी तरह से ग्रेट कर लेना है, या आप चाहें तो हाथों से भी बहुत ही अच्छी तरह से इसे मैश कर सकते हैं। आलू अच्छी तरह से ग्रेट हो चुके हैं। अब मैं ले रही हूँ एक क्यूब प्रोसेस्ड चीज़ का और इसे भी आलू के ऊपर अच्छी तरह से ग्रेट करके डाल देना है। ये देखिए, चीज़ भी मैंने डाल दिया है। अब इसमें डालना है आपको अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और मैं डाल रही हूँ इसमें भुंजा हुआ जीरा और थोड़ी सी हरी धनिया और साथ ही साथ चिली फ्लेक्स। आपके पास यदि चिली फ्लेक्स नहीं है तो आप लाल मिर्च पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं, या आप चाहें तो जो लाल खड़ी मिर्च आती है आप उसे भी बिल्कुल छोटा छोटा कट करके इसमें डाल सकते हैं, क्योंकि ये जो हम हल्की हल्की दरदरी सी जो खड़ी हुई मिर्च डालते हैं उसका टेस्ट इसमें बहुत ही बढ़िया सा आता है। अच्छी तरह से हमें इसका एक डो बना लेना है इस तरह से मिक्स करते हुए। और आप ये ध्यान रखिए, जब भी आप इस तरह का डो बनाते हैं आलू का, तो जब आलू आपके बॉयल हो जाएं तो उन्हें थोड़ी देर के लिए ठंडा कर लीजिए। यदि आलू गर्म रहेंगे तो वो बहुत ही गीले हो जाते हैं और इस तरह से उनका डो बन के तैयार नहीं हो पाता है। आप चाहें तो आलू को एक घंटे के लिए पहले से फ्रिज में भी डालकर रख सकते हैं। और इस तरह से हमें आलू की टिक्कियाँ छोटी छोटी बना लेना। ये आलू की टिक्की मैंने बना ली है और आलू हाथों में ना चिपके इसलिए हमें हाथों पर थोड़ा थोड़ा सा ऑयल भी लगाते रहना है। और ये देखिए सारे आलू का जो डो रखा हुआ था इसकी सारी टिक्कियाँ मैंने बनाकर रख ली हैं। और अब ये हमारा जो बेसन का घोल है उसमें डाल रही हूँ मैं थोड़ा सा नमक अपने स्वाद के अनुसार और इसे मिक्स कर लेना है। और इसे आप यदि अच्छी तरह से नहीं फेंट रहे हैं तो फिर क्या करना है, आपको इसमें थोड़ा सा खाने वाला सोडा डाल देना है। दो पिंच या फिर जो आपके खाने वाली चम्मच रहती है उससे वन फोर्थ से भी कम। और ये देखिए इस तरह से ये एक गाढ़ा सा घोल बनकर तैयार हो गया है। घोल की थिकनेस इतनी ही रखनी है हमें। अब कढ़ाई में तेल डालकर अच्छी तरह से गर्म कर लेना है। और ये जो हमारा बेसन का लिक्विड घोल है, इसमें आलू की और ये चीज़ की जो टिक्की बनी हुई है, इसे अच्छी तरह से डिप कर लेना है और एक एक करके कढ़ाई में डीप फ्राई होने के लिए डाल देना है। हाई फ्लेम पर पहले कढ़ाई को अच्छे से गर्म कर लेना है और फिर जब आप टिक्कियाँ डालें तो आप गैस की फ्लेम को मीडियम कर दीजिए। और मीडियम हाई फ्लेम पर आपको इन टिक्कियों को तीन मिनट तक सेक लेना है। इन्हें सेकने में दो से तीन मिनट का टाइम लगेगा। और इस तरह से अल्टी पल्टी करके आपको सारी टिक्कियों को सेक लेना है। ये एक और टिक्की डाल रही हूँ मैं। आलू का बड़ा भी कह सकते हैं हम इसे, आलू बड़ा। और आप यदि इसे फोक की हेल्प से करेंगे तो ये बहुत ही आसानी से डिप हो जाती हैं और डालने में भी कोई परेशानी नहीं होती है। एक टिक्की अच्छी तरह से सीख चुकी है। गैस का फ्लेम मीडियम ही है और आपको इसे देख लेना है, यदि आपको फ्लेम कम लगती है तो आप इसे हाई भी कर सकते हैं। हाई मीडियम फ्लेम पर आपको सेकते रहना है। इस तरह से मेरी सारी टिक्कियाँ बनकर तैयार हो गई हैं। सारे आलू बड़ा बनकर तैयार हो गए हैं। ये देखिए आलू बड़े बनकर तैयार हैं, बिल्कुल डिफरेंट टेस्ट में। और मैंने इन्हें कट कर दिया, मैं कट करके दिखा रही हूँ आपको। देखिए ये चीज़ अंदर से बहुत ही बढ़िया से मेल्ट हो चुका है और बहुत ही टेस्टी बन चुका है ये। बहुत ही स्वादिष्ट cheej alu bada बनकर तैयार है। एक बार आप इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई करें। मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएँ। और यदि पसंद आती है तो लाइक ज़रूर करें और मेरे वीडियोस को शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thanks for watching.